सुभा की पहली किर्ने अक्सर हमें यह याद दिलाती है कि हर दिन एक नया दिन होता है और नई शुरुआत करने का एक और मोका होता है एक बहतरीन सुभा इनकंप्लीट है एक ताज़गी परी चाय के बिना और वो अगर पंडिजी की सुपर रिफरिशिंग लेबन्टी हो तो बात ही कुछ और है सहले के बाड़ी बेसे के लिए एक गार्डन है जो महाराना संद्रम ने अपने सारी रॉयल लेडिस के लिए बनवाया था यहां कई सारे खुपसूरत फॉंक्टन्स भी है जो कुविड प्रोटोकॉल की वज़े से बंद थे यह अलग बात है कि मुझे गार्डन उपन करके फॉंटन बंद करने का लॉजिक समझ नहीं आया एन्यूवेस फोटोग्राफर्स अपना काफी समय यहां बिता सकते है इस जगा का लोकेशन अपने लेमंटी वाले पंडित जी की दुकान के बिल्कुल बगल में है उदेपूर सिटी पैलेस इस पैलेस की स्टापना 400 साल पहले उदेपूर शेहर के साथ ही हुई थी झालेस यहां महाराना प्रतब के आर्मर्स भी रखे है यहां महाराना प्रतब जिनने बहलोल खान को उसके गोड़े के साथ बीच में से चिर दिया थै तो चलिए हम करते है एक क्विक टूर उदेपूर सीटी पैलेस की प्रतब करते है झाल झाल सिटी पलेस के बाहर ही वार्केट है जहां हमने शॉपिंग के बांधनी के कपड़ो की बांधनी एक प्राचिन तरीका है जिसमें कपड़ो को टाई और डाई किया जाता है ये तरीका वेस्टर इंडिया और स्पेशल राजस्तान में काफी पॉपिलर है लंच में हमको राजस्तान का स्टेपल फूट डाल बटी चुर्मा ही खाना था तो हम आये संतोष गोजनाले जो हमें काफी लोकल्स ने सजेस्ट गया था तो ये थी उदेपूर की हमारी हाफडे टूर यहां और भी काफी टूर स्पॉट्स है जिसके लिंक मैंने दिस्क्रिप्शन में दीए तो बस हमफीर आये रोट पे और निकले हमारे अगली मंजिल की और प्राइब को झाल